हेलो गाइस, तो चलिए देख लेते हैं BankNifty में कल कहाँ पे बाई सेल कर सकते हैं। देखिए मार्केट छोटा मोटा गैप अप या मे बी गैप डाउन ओपन दे सकता है। छोटा मोटा गैप अप अगर देखने मिलता है तो हम यहाँ पे सेलिंग साइड का ट्रेड बनाने का कोशिश करेंगे। क्यों सेलिंग साइड का ट्रेड बनाने का कोशिश करेंगे? क्योंकि मार्केट देखिए आज किस तरह से काम किया, बहुत अच्छा सेलिंग आया। हमने यहाँ कहीं पे सेलिंग साइड का पोजीशन बनाया था, टारगेट तो देखने मिला था, लेकिन कहीं ना कहीं हम प्रॉफिट बुक नहीं कर पाए, छोटा मोटा प्रॉफिट लेके मार्केट से निकलना पड़ा। लेकिन मार्केट ने फर्दर बहुत अच्छा गिरावट किया और वो प्रीमियम अच्छा खासा बढ़ा था। लेकिन देखिए दिक्कत क्या होता है मार्केट में, जब आपका लॉस चल रहा होगा ना, प्रॉफिट नहीं दिखा के, तब आप वहाँ पे होल्ड कर लेंगे टारगेट एसएल का। लेकिन टारगेट दिखाने के बाद जब मार्केट आपका पोजीशन लॉस की तरफ लेके जाएगा ना, वहाँ पे थोड़ा सा साइकोलॉजी बिगड़ने लगता है। वहाँ हमने क्या किया, यहाँ पे एग्जिट कर दिया, क्योंकि मैं नहीं चाहता था टारगेट देखने के बाद मैं उस पोजीशन में फिर से लॉस बुक करूँ। तो छोटा मोटा जो भी मिल रहा था प्रॉफिट बुक कर दिया और ये कैंडल भी स्ट्रॉन्ग बना रहा था, इसलिए यहाँ पे वेट करना ठीक नहीं लग रहा था। बाकी देखिए मार्केट में जिस तरह का अभी प्राइस एक्शन बना है ना, मार्केट कहीं ना कहीं गिरावट दिया, फिर से शार्प रिकवरी दिया, ठीक है। अब ये क्या किया मार्केट, देखिए 500 के आसपास अच्छा खासा सपोर्ट लिया, फिर अपसाइड का मोमेंटम दिया, कहीं ना कहीं फिर से ये ब्रेकआउट वगैरह करके ऊपर के साइड क्लोजिंग दिया, ठीक है। अब एसएल की बात करें तो हमें कहाँ मिल सकता है, क्लोजिंग प्राइस के आसपास हमें बायर सेलर का एसएल मिल सकता है, इसके नीचे हमें बायर्स का एसएल मिलेगा, 500 के नीचे तो हमें बायर्स का एसएल मिलेगा ही, ठीक है। और सेलर का एसएल देखें तो देखिए ज़्यादा सेलर का एसएल नहीं है, जो भी यहाँ पे सेल करके बैठा होगा मार्केट में ये मोमेंटम के बाद वो एग्जिट कर दिया होगा। बाकी देखिए यहाँ पे बायर्स का एसएल काफ़ी ज़्यादा है सेलर से, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, छोटा मोटा गैप अप मिला तो ही सेलिंग साइड का ट्रेड आइडेंटिफाई करने का कोशिश करेंगे, नीचे के साइड जो बायर्स है इनको टारगेट करते हुए, ठीक है। अब ऐसा होता है कि मार्केट ज़्यादा गैप अप ओपन कर देता है जैसा आज के दिन किया था, तब तो हमें फिर से प्राइस एक्शन वगैरह सेंटीमेंट वगैरह देख के ट्रेड बनाना होगा। बाकी रेजिस्टेंस देख सकते हैं तिरालीस हज़ार आठ सौ तीन के आसपास रेजिस्टेंस है और एक रेजिस्टेंस है अपना forty three thousand seven hundred तीस के आसपास, ठीक है। तो कुछ भी हो, ज़्यादा गैप अप या गैप डाउन मिलेगा तो ये रेजिस्टेंस वगैरह के आसपास देखूंगा, कैंडल वगैरह, उसके बाद ही ट्रेड बनाने का कोशिश करूँगा, ठीक है। बाकी देखिए मार्केट अगर गैप डाउन देखने मिलता है हमें, बाकी अगर मार्केट देखिए गैप डाउन ओपन देता है छोटा मोटा, तो हम यहाँ पे सेलिंग करने की कोशिश करेंगे। कहाँ तक, 43,500 के आसपास तक मार्केट डाउन साइड का मोमेंटम दिखा सकता है, क्योंकि इसके नीचे बायर्स का एसएल पड़ा होगा। और अगर निफ्टी को मैं दिखाऊँ ना, ये देखिए निफ्टी में क्या हुआ है, निफ्टी देखिए बहुत अच्छा यहाँ पे ब्रेकआउट वगैरह किया है, तो कहीं ना कहीं निफ्टी को देख के BankNifty में भी पोजीशन बना होगा, तो उन बायर्स को टारगेट करते हुए जो निफ्टी में बाइंग साइड का मोमेंटम देख के बाइंग किए होंगे, उन बायर्स को टारगेट करते हुए हम यहाँ पे सेलिंग साइड का ट्रेड आइडेंटिफाई करने की कोशिश करेंगे। बाकी देखिए मार्केट ऐसा होता है कि सेलिंग का प्लान अपना, मार्केट ज़्यादा गैप अप या गैप डाउन ओपन दे दिया, ओपन देते उसका अपोजिट मोमेंटम करने लगा, वैसे सिचुएशन में थोड़ा मार्केट में वेट करेंगे, प्राइस एक्शन वगैरह देख के काम करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो ओके गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।